परिजनों को इस बात का पता चला और मानकापूर फुली स्टेशन में शिकार की गई आलोपी रितिक मिश्रा बताया गया है सोशल मेडिया की आईडी के अनुसार वह ओडिशा का रहने वाला है 17 वर्षे पीडित किशोरी बानवी कप्षा की छात्रा है पीता नीजी संस्थान में काम करते हैं अगस्त महिने में किशोरी की स्नैप चैट पर रितिक से पहचार हुई रितिक ने उसे बताया कि वह ओडिशा के एक कॉल सेंटर में काम करता है स्नैप चैट पर ही दोनों की चैटिंग होती रही और दोस्ती को प्रेम संबंधों में बदलते देर नहीं लगी रितिक ने पीडिता को बहला फुसला कर उसके फोटो भेजने को कहा नमंबर महिने में पीडिता अपनी पढ़ाई में लग गई और रितिक से बाचीत बन कर दी इससे रितिक नारास था वह चैटिंग करने के लिए पीडिता पर दबाव डाल रहा था बात नहीं करने पर फोटो वाइरल करने की धमकी दे रहा था पीडिता ने उसे नजर अंदाज किया इसी बीच रितिक ने पीडिता के फोटो सोशल मीडिया पर उसके रिष्टेदारों और भाई को भेज दिये भाई ने पूशताच की तो पुरा मामला सामने आया मानकापूर पुलीस से शिकायत की गई पुलीस ने रितिक के खिलाब छेड़ खानी पोक्सो एक्ट और आईटी एक्ट की धाराओ के तहत मामला दर्चकर जाच आरम की है ये थी नापूर से एक्स्ट्रेम नेटवर्क की विशेश रिपोर्ट हमारे चानल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले धन्यवाद